Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज हम आप बनाएँगे टेस्टी से समोसे जो बहुत ही crispy और बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगे, जिसके लिए मैंने साबुत धनिया, सौंफ और जीरा लिया है। इसको ड्राई रोस्ट कर लिया है, फिर इसको माम दस्ते में थोड़ा सा क्रश कर लिया है। फिर उसी पैन में थोड़ा सा ऑयल डाला है, ग्रेट किया हुआ जिंजर, साथ में हरी मिर्ची और ये धनिया के जो डट्ठल होती है ना, वो ऐड की है मैंने, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाएगा। और बॉयल पटैटो को मैंने ना स्लाइस में कट कर लिया है। मैश मैं बाद में करूँगी क्योंकि मसाले एक साथ मिल जाए। फिर उसके बाद अच्छे से इसे भून लेंगे एक मिनट के लिए। इस पर डालेंगे हम नमक, थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे, थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे। ज़्यादा इसे मसालों वाला तो नहीं बनाना है, पर मसालों का सारा मेल होना चाहिए। और इसमें मैंने कुटी हुई घर की लाल मिर्ची डाली है और अच्छे से मिला लेंगे इन सभी चीज़ों को। अब इसमें कलर वाली मिर्ची डालेंगे, थोड़ा सा आमचूर पाउडर डालेंगे। आप ये रेसिपी बनाकर देखिएगा, आपको बहुत ही टेस्टी लगेगी। इसमें मैंने बॉयल मटर डाले हैं, ये फ्रेश मटर को ही मैंने बॉईल किया था और जो मसाला हमने क्रश किया था उसे मिलाकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब ये जब मिल जाएगा तो आप किसी मैशर की हेल्प से इसे मैश कर दीजिए, तो सारे स्पाइसेस एक साथ मिल जाएँगे और बहुत ही अच्छा फ्लेवर हो जाएगा। देखिए, सबका बनाने का अलग-अलग तरीका होता है, लेकिन जो ये धनिया सौंफ जीरे वाला प्रोसेस है ये ज़रूर फॉलो कीजिएगा। इससे समोसे की जो स्टफिंग है ये बहुत ही यमी बनती है। अब इसमें फ्रेश धनिया डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। अब ये पूरा तरीके से रेडी हो चुका है। अब इसे हम ठंडा कर लेंगे। मैंने मैदा गूंद लिया था। मैदा तो सब नॉर्मली जैसे मैंने शूट नहीं कर पाई थी, वो मेरा कैमरा ऑफ हो गया था। तो मैदे में थोड़ा सा नमक और घी और अजवाइन डाली है और बस इसको गूंथ लिया है। मैंने थोड़ा सा गुनगुने पानी से गूँथा था क्योंकि अभी सर्दियों का मौसम है तो घी जम जाता है। मोइन में मैंने घी यूज़ किया था और बस तिकोना शेप दे देंगे और पानी की हेल्प से इसे चिपका लेंगे। और देखिए इस तरीके से ना साइड में पानी लगाइए, इसको फोल्ड कर दीजिए, फिर स्टफिंग भरिए, फिर पीछे बिल्कुल सेंटर में जहाँ से हमने मोड़ा है ना उसके पीछे से भी हल्का सा मोड़ देंगे और बस ये बिल्कुल शेप जो है ना बिल्कुल परफेक्ट बन जाएगी और ये बहुत ही टेस्टी लगेंगे। इस तरीके से चिपकाइएगा कि जिससे ये खुले ना तलते समय। और बस गर्मा गर्म घी में, घी भी मैंने ज़्यादा गर्म नहीं किया है, हॉट गर्म नहीं है, बिल्कुल स्लोली गर्म है। और उसी मतलब फ्लेम जो है मैंने बिल्कुल लो रखी है। लो फ्लेम पे सेकेंगे तो ये जो है ना ऊपर से कलर नहीं देगा, अंदर तक पकेगा। ये तो आपको भी पता होगा, आप तो बनाते रहते होंगे, तो इसका ध्यान रखिएगा बस। तो ये crispy बनेंगे और बहुत ही करारे बनेंगे और स्टफिंग तो बनी ही बहुत टेस्टी है।
तो बस इसी तरीके से बना लीजिए और प्लेटिंग कर लीजिए इसकी। मैंने चार समोसे लिए हैं और इसमें हरी चटनी है। ये धनिया पुदीने वाली चटनी है जो आजकल हम सर्दियों में बना ही रहे हैं। इसकी रेसिपी मेरे चैनल पर ऑलरेडी अपलोड है, शॉर्ट वीडियो में आप देख सकते हैं। और इसी तरीके से बनाएँ और खाएँ। फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए।